नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है पॉलिटिक्स की इस दूसरी वीडियो में। आज हम बात करेंगे कुछ एक घोटालों के बारे में जो INDI Alliance के मेंबर्स हैं। देखिए हमारी स्क्रीन पे अखिलेश यादव जी तो इन्होंने जो खनन घोटाला किया था दो हज़ार बारह के बाद ये शुरू हुआ था, काफ़ी लंबा चला इस घोटाले के बारे में, लगभग ये सौ करोड़ का घोटाला था। मैं बात करना चाहूँगा जो इसकी शिकायत की थी हमारी मायावती जी ने की थी। मायावती जी ने आ, के बाद अगर बात करें तो इन्हीं मायावती जी ने मूर्ति घोटाला किया था लगभग चालीस हज़ार करोड़ का अपने टाइम में। तो इसकी शिकायत हमारे अखिलेश यादव जी ने की थी। और देखिए इसी क्रम में आगे बात करेंगे हम mamatabanerjee की, ममता दीदी की। ममता दीदी ने जो शारदा चिट फंड स्कैम किया था पश्चिम बंगाल में, चौंतीस गुना पैसा देने की बात करी थी, तो ये लगभग पच्चीस सौ से तीन हज़ार करोड़ का जो स्कैम था, इसकी जो शिकायत दर्ज की थी, आ, मामला उठाया था वो थे हमारे राहुल गांधी और इंडियन नेशनल congress, इन दोनों ने मिलके इसके ऊपर मांग उठाई थी। अगर हम बात करें इसके बाद की क्रम की राहुल बारवा, जो कि आप देख पा रहे हैं, राहुल बारवा जी लैंड स्कैम किया था, लगभग कितने छियानवे सौ करोड़ का बताया जाता है इसको, लगभग दस हज़ार एक हज़ार करोड़ का, दस हज़ार छियानवे सौ, एक एक हज़ार करोड़ का जो भी है, स्कैम तो स्कैम ही है। तो इसके जो ओपनिंग की थी हमारे केजरीवाल जी ने की थी। अरे ऐसे मत देखो भाई, प्यार हो जाएगा। हाँ हाँ, तो इन्होंने इसकी ओपनिंग की थी, शिकायत दर्ज की थी कि ये स्कैम हुआ है। अब देखिए ये सारे आ, मिलकर आरोप लगाते हैं ईडी और सीबीआई पे कि ये आ, मोदी सरकार इनका दुरुपयोग करती है। फिलहाल ये सभी जो है घटक दल, इन्होंने अपना जो INDI Alliance बनाया है। हम देख सकते हैं कि 2024 के इलेक्शन पूरे हो चुके हैं, जिसमें मोदी सरकार को एनडीए के तहत बहुमत मिला है। चलिए देखते हैं INDI Alliance अब विपक्ष के तौर पर कितनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हम सीटों की बात ना ही करें तो अच्छा रहेगा। अभी के लिए फ़िलहाल धन्यवाद।